Hello Friends, Welcome to this video और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अब Teleprime Software में RentPate की Entry को किस तरीके से करेंगे उस पे GST किस तरीके से Applicable होगा और साथ ही में GST की Reports में उसका किस तरीके से Effect आएगा ये सभी चीजां आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताएंगे तो आप इस वीडियो को शुरू सलाश तक पूरा जरूर देखिए तो आइए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है यगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजे और साथ में बनी इस बैल आइकन को भी प्रेस कर दीगे जिससे हमारे चैनल पे आई हर लेटस्ट वीडियो के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थुरू मिलती रहेगी तो आईए आज के इस टॉपिक पे शुरू करते हैं तो यहां पर हम अपनी कंपीटर स्क्रीन में टैली प्रेम सोफ्विर के अंदर आ चुके हैं और इस वीडियो में पूरा प्रोसेस हम आपको डिटेल में बताएंगे कि अगर आप किसी रजिस्टर्ट परसन को रेंट पेट करते हैं तो उसकी एंटरी और उसकी अकाउंटिंग को टैली प्रेम सोफ्विर में किस तरीके से किया जाता है अब रेंट पेट की एंटरी भी दो तरीके से की जाती है एक रेजिस्टर्ट परसन को और दूसरी अन्रेजिस्टर्ट परसन को इस वीडियो के अंदर हम आपको registered person का पूरा process बताएंगे कि अगर हमने अपना कोई office या अपनी कोई shop rent पे लिए और वो सामने उला person registered है यानि उसके पास GST नमबर भी है तो किस तरीके से उसके entry को किया जाएगा और साथ ही में हमारा teleprime का complete course है जिसके अंदर हम आपको basics ले अब example के लिए अगर हम किसी registered person को rent paid करते हैं registered person यानि जो सामने वाला person है जिसकी property हमने rent पे लिए उसके पास GST नमर है और अगर उसके पास GST नमर है तो वो हमें एक bill भी provide करेगा जिसके उपर हमारा tax भी लगेगा और rent paid के उपर जितना भी GST हम देंगे उसका ITC भी हम claim कर स दिखाते हैं तो वहां पर आपको बताते हैं किस लेजर में कौन सी information एड़ की जाएगी तो उसके लिए ट्रांजेक्शन के अंदर vouchers के अंदर आ जिए जिसकी shortcut किये भी अब voucher माने के बाद यहां पर राइट शैड में आपको काफी सारे अलगलग तरह के vouchers आ जाते हैं य अगर आपको purchase का voucher inventory mode के अंदर है तो सबसे पहले आप उसको accounting mode के अंदर convert करना होगा अभी आपको किस तरीके से पता लगेगा तो आप देखेंगे अभी यहां पे हमने purchase के voucher को open किया है और यहां पे लिखावारा पार्टीकुलर्स यानि जो हमारा purchase का voucher है हमारा accounting mode के अं inventory करनी है और अगर किसी रीजन से यहां पर आपको पार्टीकुलर्स लिखावा शो नहीं हो रहा है यहां पर लिखावा रहा है तो वहां पर आपका voucher inventory mode के अंदर open है उसको हमें accounting mode के अंदर convert करना होगा किस तरीके से करेंगे तो right side में रहते हैं यहां पर change mode पे क्लिक कर द invoice mode के अंदर entry करने तो उसको हम select कर देंगे select करने के बद यहां पर आपको पार्टीकुलर्स लिखावा आ जाएगा अब यहां पर सबसे पहले हम आपको date को change करके दिखाएंगे तो हमारी rent paid की entry को किस तरीके से किया जाता है तो जिस month का हमारा rent deal होता है उसकी payment हम next month के अंद रहे हैं और registered person को अगर हम rent paid कर रहे हैं तो उसके बदले वह हमें कोई tax invoice देगा कोई rent slip देगा यानि कोई ऐसा valid प्रूफ देगा जिसके अंदर हमारा tax भी calculate होगा उसको देख कि आपको entry यहां पर कर दानी है सबसे पहले supplier invoice number डाल दाते हैं दन उसके बद यहां पर हमसे पू हम attach कर सकते हैं तो किस तरीके से करेंगे तो उसके लिए यहां पर हमने पहले से एक invoice का सेंपल बनाके रखा हुआ है आप देखेंगे यह हमारा एक तरीके का rent की रिसीप हो गई यहां पर हमने किसी भी तरीके की figure नहीं डाली है सिर्व उसको समझाने के परपस से अगर सामन तो आप देखेंगे यहां पर सकस्फुली अटेच्मेंट हो चुकी है अब यह अटेच्मेंट वाला फीचर आपकी टैली के अंदर नहीं आ रहा होगा यह टैली का एक एडवांस फीचर है जो आपको टैली प्रैम के पेड़ कोर्स के साथ दिया जाएगा अगर आप टैली सब्सक्राइब करते हैं अगर हम देखना चाहते हैं किस तरीके से बनाया तो इसको पर आते हैं अपने कीवोड से कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करते हैं जिससे यहां पर लेजर अल्टरेशन वाली स्क्रीन पाजाएंगे अब आप देखेंगे सबसे पहले हमने आप इसका नेम डाला है नेम डालने के बाद अंडर ग्रोप तो ग्रोप इसका हमने संट्रीक ऐतर रखने के बाद मैंटेवाद कर रहे हैं वो कर रहे हैं तो यहां पर तो यहां पर देखेंगे ऊपर की तरफ सारी इंफर्मेशन हम डाल चुके हैं तो यहां पर जो अटेश्मेंट वाला फीचार है यहां पर आप एक अटेश्मेंट भी एड़ कर चुके हैं अगर आप इस अटेश्मेंट को देखना चाहते हैं तो ऊपर की तरफ आपको एक और इस पर आपको आपको बिल्टी है तो वह भी आप अटेश्मेंट कर सकते हैं जैसे होगा क्या अगर future में आप उस entry को कभी open करते हैं और यहाँ पे आप उसकी attachment भी देखना चाहते हैं तो open attachment पे क्लिक कर देंगे उससे related attachment open हो जाएगी अब नेक्स्ट रा पर्टिकुलर्स में यहाँ पर डालेंगे rent paid तो rent paid का ledger भी हमने पहले से बना के रखाओ इसको हम select कर दाते हैं तो किस तरीके से बराएंगे इसके उपार आते हुए हम यहाँ पर कंट्रोल enterprise कर दाते हैं सबसे पहले आपको डालना है name name को डालने के पर अं यहाँ पर सबसे पहले डिस्क्रिप्शन तो डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे rent उसका एचिस न कोड नेचर ऑफ ट्रंजेक्शन में नोट अप्ली के बल रहेगा और यहाँ पर एटीन परसंट का टैक्स रिट डाल दाते जिससे नाइन परसंट मारा सीजी इस्ट यहाँ पर सबसे पहले हम डाल दाते इंपूट सीजी एश्ट याइट नाइन परसंट तो आप देखेंगे इस पर 2250 का टैक्स भी कल्कुलेट हो चुका है और इस एंट्री को कंट्रोल एक शेप करा दाते हैं तो यहाँ पर रेंट पेड की इंटरिम सक्सेस्वली कर चुक एक चाड से लेका 68 3 के पूरी तो आप देखेंगे हर मंने के अंदर हमने सीय मीं की एंट्री की है सबसे पहले हमने मेकेंदर एंट्री की 25,000 उसके बाद जून में, जुलाई में, अगस्त में, सितंबर में, अक्तूबर में, नुवंबर में और अभी दिसंबर में ये सारी एंट्री आपको नहीं पर आ जाएगी और आप देखेंगे, यहां पर इसकी भी पूरी रिपोर्ट आ जाएगी, इसका भी पूरा पीरिड चेंज कर लाते हैं, पूरे साल की रिपोर्ट, तो आप देखेंगे, यहां पर यहां पर आपको टोटल अमॉंट्स होगा, यानि 29,500, जिसमें से हमारा 25,000 का रेंट है, और इस पार्टी से लेटेट सारी इंफर्मेशन आ रही है, यह भी टैली प्राइम का एक एडवांस फीचर है, जो आपको पेड़ कोर्स के साथ ही फ्री अफोर्ट दिया जाएगा, टैली प्राइम के जितने भी एडवांस फीचर है, जितने भी हम इस्तमाल करते हैं, वो सारे आपको टैली प्राइम के पेड़ कोर्स के साथ फ्री अफोर्ट दिये जाएगे, अगर आप इन सभी फीचर का इस्तमाल करना चाहते हैं, तो आपको टैली प्राइम का पेड़ कोर्स लेना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख आपको इन्फोर्मेशन आजाती है, अब नेक्स्ट टैप के अंदर हम आपको मन्थ वाइस एक्स्पेंस समरी दिखाते हैं, तो उसके लब गैट वाफ टैली में रहते हैं, सबसे नीचे की तरफ आपको एक उप्शन आजाएगे, जिस पर लिखा है मन्थ वाइस एक्स्प और आप देखेंगे यहां पर रेंट पेट है, हमने में के अंदर जून के अंदर जुलाई अगल सितंबर अटूबर नुमंबर दिसंबर, इन सभी के अंदर पच्चीस पच्चीस हिजार का रेंट की है, इस फीचर की मदर से हम अपनी पूरी मन्थ वाइस एक्स्पेंस सम दाते हैं, तो डेट हम आप डाल दाते हैं, एक बारा से लेके एक जनवरी, तो आप देखेंगे यहां पर वो एंट्री हमें सकस्फफुली आ जाएगी, जैसे हमें एंट्रेफ्यास करेंगे तो यहां पर सबसे पहले एंट्री शर्मा प्रोपर्टीज की आर यह 25,000 की, जि आप टैली प्रैम का पेट कोर्स भी ले सकते हैं, और अगर आपको हमारे वीडियो को समझाने का वी अच्छा लगता है, और अगर आप एक परफक्ट अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, तो यहां पर हम आपके लिए टैली प्रैम का कंप्लीट कोर्स लाएं, विस 2020 इसके उपर आना है, तो यहां पर आप रीड मोर पे क्लिक कर दीजे, रीड मोर पे क्लिक करने के बाद आप यहां पे टैली प्रैम के कोर्स से लेटेट सारी इंफरमेशन पढ़ सकते हैं, और इस कोर्स की टोटल कोस्ट है 500, 500 के अंदर इस कोर्स का एक्सेस आपके पास ल सकते हैं, और जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रोल करेंगे, तो यहां पर आपको पूरी इंफरमेशन और कंटेंड मिल जाएगा, what you will learn in this टैली प्रैम ट्रेनिंग, यानि इस टैली प्रैम की ट्रेनिंग के अंदर आपको क्या इंफरमेशन दी जाएगी, सबसे पहले आपको जी एसटी रिलेटिट कंटेंड दिया जाएगा, यानि जी एसटी क्या होता है, किस तरीके से वर्क होता है, और साथ ही मैं आप किस तरीके से जी एसटी में न्यू रेशेशन कर सकते हैं, और कैंसलेशन कर सकते हैं, और जैसे आप और नीचे की तरफ स्क्रोल करेंगे, तो जैसे आप इस course को complete कर लेंगे after completion आपको एक certificate भी दिया जाएगा certificate से आपके पास ये proof होगा कि आपने इस course को कहां से complete किया है और साथ ही में अगर आप इस course से related को demo videos चाहते हैं तो आप नीचे की तरफ scroll करेंगे यहाँ पे आपको सभी demo videos मिल जाएगी जिस way के अंदर इन videos के अंदर समझाए गया पूरे course में आपको इसी way के अंदर information दी जाएगी और इतने नहीं इस course को आप कभी भी और कहीं भी access कर सकते हैं आप अपने mobile phone, अपने computer, अपने laptop कहीं पे भी इसको access कर सकते हैं यह सारी videos के access आपके बास lifetime तक रहेगा और future में आने वाले सभी latest updates इस course के अंदर आपको automatic add उते रहेंगे और future सभी update आपके लिए free of course है तो I hope आप इस course के अंदर enroll करना चाहेंगे इसकी total cost आप 500, 500 के अंदर इसका access आपको देद दिया जाएगा तो I hope आप टेली Prime के इस latest course को लेना चाहेंगे और अपनी computer और accounting की knowledge को पहले से काफी जादा increase करना चाहेंगे और अगर आप इस course related और information चाहते हैं तो इस video की description में आपको हमारा WhatsApp नमर मिल जाएगा आप उस WhatsApp नमर पे message कर दीजे आपको WhatsApp के दुरूब ये सारी information देदी जाएगी Thanks for watching this video